जरामरणमोक्षाय मामाश्रित्य यतन्ति ये ते ब्रह्म तद्विदुः कृत्स्नम् अध्यात्मं कर्म चाखिलम। प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने सोमवार के बाद मंगलवार के कार्यक्रम में विश्लेषण जन्म कुंडली का। इस कार्यक्रम के अंतर्गत आप लोगों में से चुनी गई कुंडली जो कमेंट के माध्यम से ली गई थी उसमें से चौदहवीं में से ये शायद ग्यारहवीं है शायद, और नाम है इनका देवांश सुथार। ये हैं ठिकरी, मध्य प्रदेश। जन्म समय तो नहीं बताऊंगा, इन्होंने मना किया है, पर डिटेल जो है वो उसके आधार पर कुंडली बनती है मीन लग्न की। इनकी कुंडली में सबसे पहले मैं आपको इनका पंचांग पढ़ के बता देता हूं। ये पंचांग एक बात बताता हूं मैं चलते चलते, जिन लोगों की अपॉइंटमेंट मेरे पास है वो लोग थोड़ा धैर्य रखेंगे। तबीयत के कमजोरी के कारण एक दो कुंडलियां दिन में कम देख रहा हूं, नहीं तो जिनकी देख रहा हूं उनकी भी छूट जाएंगी। तो आप लोग थोड़ा सा जो है वो बना करके रखिएगा अपना सहयोग, यही चाहता हूं। दो हज़ार पचहत्तर फाल्गुन माह में इनका जन्म हुआ है। इस आधार पर व्यक्ति जो होगा वो प्रेमी स्वभाव का होगा। उत्तरायण में जन्मे होने के कारण माता-पिता और अपने से बड़े और गुरुजनों का आदर करने वाला होता है। एक बात सबसे पहले बताना है कि पंचांग हमेशा ही उतना ही महत्वपूर्ण होता है जितना कि आपकी कुंडली में बैठे ग्रह। ये थोड़े भी निग्लेक्ट नहीं करे जा सकते। ये ये फाउंडेशन होता है हमारी कुंडली जो बनती है वो कैसे उसके आधारभूत स्तंभ कैसे काम करते हैं, वो ग्रह कहाँ से प्रभावित होकर के उनको परिणाम जो वो देते हैं वो कहाँ से आती है, उनके पास शक्ति कहाँ से आती है, तो वो पंचांग से आती है। तो उत्तरायण में जन्मे होने के कारण जितने भी शुभ ग्रह होंगे वो अधिक बलशाली होकर के या बलत्व के साथ प्रभाव करेंगे, मतलब अच्छा हो जाएगा, और जितने भी papakgrah होंगे उनका प्रभाव थोड़ा कमजोर हो जाएगा। वसंत ऋतु में जन्मे होने के कारण व्यक्ति प्रेमी किस्म का है। कृष्ण पक्ष के अमावस्या में जन्मे होने के कारण मन चंचल, चित्त अस्थिर, मन बीमार, व्यक्ति के आय के साधन कई बार जो है वो अनियंत्रित होते हैं, कई बार प्राइवेट नौकरी करनी पड़ती है, या कई बार व्यक्ति को जो है वो धन को सामंजस्य में या फिर धन को सही तरीके से खर्च करने का प्रेशर रहता है। मतलब आप ऐसा हो सकता है कि आपके पास धन टिके नहीं, ऐसी स्थितियां बनती हैं। गुरुवार के जन्मे हैं, इस वजह से व्यक्ति जो है वो भद्र है, बेहतरीन है, सुंदर देखने में होगा, गुरुवत होगा, गंभीर वाणी को बोलने वाला होता है। रेवती नक्षत्र ऐन्द्र योग में जन्मे होने के कारण व्यक्ति बुद्धिमान, सौभाग्यशाली, वाक चातुर्यता की गुण से के गुणों को रखने वाला और प्रबुद्ध होता है। मानसिक स्थिति बहुत ही सुदृढ़ और किसी भी चीज को जल्दी ही याद करने की क्षमता वाला, वणिक स्वभाव का होता है और प्रभाव संपन्न होता है। दो तीन बात और भी अगर कहूं तो नागकरण में जन्मे होने के कारण व्यक्ति के साथ कई बार दुर्घटनाएं घट जाती हैं, स्वास्थ्य की कमजोरी होती है, कई बार जो होता है वो व्यक्ति एक्सीडेंट वगैरह में चोट चपेट की घटनाएं भी व्यक्ति के साथ घटित होती हैं। ब्रह्म ब्राह्मण वर्ण और देवगण के होने के कारण व्यक्ति के पास सात्विक गुणों का प्रभाव रहेगा हमेशा। व्यक्ति जो है वो ईर्ष्या, द्वेष, छल, कपट इन सब चीजों से थोड़ा मुक्त सा है और चीजें ठीक है। मतलब ये एक तरीके से अगर ये कहें कि व्यक्ति के जीवन में प्रभाव कैसा है तो इसे मैं सात्विक ही कहूंगा, क्योंकि ब्राह्मण वर्ण और देवगण के होने के कारण व्यक्ति के पास जो है वो उपकार है, परमार्थी है, धर्मार्थी है, धर्म करने वाला है, सदाचार है, चिंतनशील है, मननशील है, दूसरों की अपेक्षा जो है वो अपनी, अ, नु-, नुकसान की स्थिति में भले चला जाए पर दूसरों का नुकसान नहीं होने देना चाहेगा, ऐसी स्थिति बनती है। जन्म कुंडली में आगे बढ़ के बता दूंगा, पर इनकी कुंडली में ये पंचांग था। अब आगे आपकी कुंडली में मैं इनकी कुंडली में ग्रह स्थिति बता दूंगा। ये एक पिता ने इनकी कुंडली भेजी है और जैसे कि एक बात बड़ी अजीब है, पिता जो है वो बड़ा एक अजीब सा संबंध होता है माता और पिता का अपने बच्चों के प्रति। और सबसे बड़ी बात है, इनका सवाल देखिए, मेरे बेटे के लिए पिता का और माता का सुख कैसा रहेगा? अब उसमें अगर ये सवाल हो और अमावस्या का जन्म है इनका, अमावस्या, लेकिन एक बात बड़ी अद्भुत, मैंने एक सूत्र में भी बात बताई थी कि लग्न में ही सूर्य और चंद्रमा अगर बैठे हों, चाहे किसी भी लग्न की कुंडली हो, तो कुंडली खराब नहीं होती है, कुंडली अच्छी होती है। लग्न में ही अमावस्या दोष बनेगा, इसका मतलब है कि व्यक्ति थोड़ा सा बीमार जरूर हो सकता है, पर ऐसे कोई विशेष बात वाली बात नहीं है। परंतु अगर लग्न में सूर्य और चंद्रमा बैठे हों या दशम में सूर्य और चंद्रमा बैठे हों तो व्यक्ति पॉलिटिकल माइंडेड होता है, व्यक्ति का politicalcarrier बड़ा ही ताजुब करने वाला होता है, बड़ा बेहतरीन और फेमस होता है, व्यक्ति प्रसिद्धि पाता है राजनीति के क्षेत्र में। उसके बाद अगर आप बात करते हैं तो दशम स्थान में केतु, शनि और गुरु का प्रभाव, जहां गुरु धनु राशि के अधिपति होते हैं, यहीं बैठे हैं। शनि इस कुंडली के लिए बहुत अच्छे नहीं होते, इस कुंडली में वो मारक होते हैं और दशम में आकर के बैठे हैं, इस वजह से कैरियर को कई बार कमजोरी देंगे। राहु घर में कलह का वातावरण कई बार मचा देता है, ऐसी स्थिति अगर घर में रहे तो घर में कई बार कष्ट देता है या कलह, इस वजह से व्यक्ति को घर से दूर ही भेज दिया जाए तो ज्यादा बढ़िया रहे। मंगल जन्म कुंडली में पराक्रम भाव में बैठे हैं वृषभ राशि के। इनकी कुंडली में अगर आप गौर करें तो ये जल तत्व की राशि लग्न में बनी है। लग्न के अधिपति का दशम में स्वग्रही होना, ऐसी स्थिति में व्यक्ति का जो है वो प्रभाव lakshmiyog और लक्ष्मी से संपन्न बना देता है। लग्न के अधिपति का दशम में जाना, मीन लग्न की कुंडली मतलब मीन ही लग्न और मीन ही राशि, क्योंकि चंद्रमा भी मीन ही राशि में बैठे हैं। ऐसे प्रभाव के कारण व्यक्ति का प्रभाव जो है वो थोड़ा चंचल चित्त वाला बनता है। व्यक्ति जो है वो किसी से बदला लेना नहीं चाहता है, अ, क्षमाशील है, क्षमा कर देता है, बहुत ज्यादा किसी दूसरे के पचड़े में नहीं पड़ना चाहता है, अपने काम से काम रखता है। उधेड़बुन इसके जीवन में प्रायः लगी रहती है, चीजों को लेकर के कंफ्यूजन थोड़ा सा रहता है, लेकिन अपने पैरों पर पहले खड़ा होना चाहता है। इस कुंडली के लिए लग्न और चतुर्थ, अ, लग्न और दशम के अधिपति होकर के गुरु बैठे हैं, इस वजह से करियर पे बहुत ही जबरदस्त तरीके से गुरु का प्रभाव रहेगा, मतलब गंभीरता रहेगी। साथ ही साथ वो शनि के साथ बैठे हैं तो व्यक्ति सस्टेन करेगा, लंबी दूरी तक किसी एक ही क्षेत्र में आगे बढ़ने का योग भी देख रहा हूं।
dhanbhav के और भाग्य भाव के अधिपति होकर के मंगल इस कुंडली में सबसे अच्छे ग्रह के रूप में जाने जाएंगे। योग कारक प्लेनेट बनेंगे, मतलब वो यो, योग की स्थिति पैदा करेंगे। जाकर के जन्म कुंडली में लाभ भाव में उच्च की राशि से पंचमस्त, यानी कि लाभ को भी बल मिलेगा। और वृषभ राशि में बैठे हैं, अग्नि तत्व के ग्रह होकर के भूमि तत्व की राशि में, और साथ ही साथ भाग्य भाव को देख रहे हैं। इसका मतलब है कि व्यक्ति की कुंडली में पूर्वजों का, पितरों का, अपने से बड़ों का, इन सब का आशीर्वाद उसके, उसके पास है। और ये, ये एक सबसे अच्छी बात हो सकती है कि आपके पास आपके पूर्वजों का बल है, आपके पास आपके बड़ों का। कई बार हमारे बड़े जो होते हैं वो हमारी टांग खींचने में लग जाते हैं, कई बार हमारे बड़े जो होते हैं वो हमें कष्ट देने वाले हो जाते हैं, पर फिर भी हमें अपना काम उनके आशीर्वाद को प्राप्त करने के लिए उन्हें खुश रखना ही होना चाहिए, हमारा काम यही होना चाहिए। तो ये बात है, यानी कि इसका मतलब है कि व्यक्ति जो है वो बड़ों का सम्मान करेगा, आदर करेगा और प्रतिष्ठा भी देगा और प्रतिष्ठा प्राप्त भी करेगा। तो यहाँ पे मंगल सबसे अच्छे होंगे इस कुंडली के लिए। आठ यानी कि वृश्चिक राशि और कर्क राशि अच्छी होगी, और इस कुंडली में कारक भी होंगे तो मंगल, गुरु और चंद्रमा, ये तीन ग्रह जन्म कुंडली में अच्छे होंगे। आपकी कुंडली में बुध सप्तम के अधिपति और चतुर्थ के अधिपति होकर के जाकर के बारह में बैठे हैं। damptya और पत्नी से प्रेम रहेगा, व्यक्ति अच्छी वाणी को बोलने वाला होगा, बैंकिंग और फाइनेंस के क्षेत्र में काम करने वाला भी हो सकता है। कई बार व्यक्ति की उच्च शिक्षा बहुत ही बहुत जबरदस्त और बहुत ही ऊंचे के, ऊंचे दर्जे की हो जाती है। क्यों ऐसा? इसलिए क्योंकि अष्टम स्थान के अधिपति और जन्म कुंडली में तृतीय भाव के अधिपति होकर के शुक्र इस कुंडली में बहुत अच्छे नहीं होंगे, मेहनत करवाने वाले, और अपनी दशा काल में व्यक्ति को कई बार बहुत ज्यादा दूर तक जाना पड़ता है, चलना पड़ता है। लेकिन सप्तम के अधिपति के साथ अष्टम के अधिपति बारहवें भाव में बैठे हैं और कई बार ऐसी स्थिति में व्यक्ति के research वाला क्षेत्र जो जीवन में देखने को मिलता है, व्यक्ति के जीवन में बड़ी बड़ी अच्छी होती है, और खास करके उसकी वाणी और उसका व्यय दोनों ही व्ययात्मक होता है। वो किसी के भरोसे अपना काम नहीं चलाना चाहता है, खुद के भरोसे रहना चाहता है, आत्मविश्वासी होता है, आत्मसंयमी होता है। ये चीजें देखने को मिल रही हैं। व्यक्ति प्रतिज्ञापन्न है, प्रतिष्ठापन्न है, बुद्धि का मालिक है, थोड़ा ज्यादा एक्सप्लेन करता है, बोलता ज्यादा है, चंचल ज्यादा है, ऐसा हो सकता है। ये स्थिति बनती है। ये आपकी कुंडली की ग्रह की स्थिति थी। शुक्र के बारे में चर्चा करी, बुध के बारे में चर्चा करी मैंने। व्यक्ति घर से दूर रहे, माता का स्वास्थ्य कमजोर रहे, पर माता की आयु लंबी हो। पिता भाव के अधिपति पिता में बैठे हैं, माता और पिता दोनों का सहयोग बहुत ही अच्छा रहने वाला है। कई बार माता जो है वो आ, बीमार रहती हैं बच्चे के आने के बाद, पर पिता जो है वो उसको ठीक रखेंगे, पिता की स्थिति ठीक है। जन्म कुंडली में उसका bhagyoday कौन से वर्ष में होगा? आ, नहीं, अगला सवाल इन्होंने पूछा है उससे पहले कि उसकी पढ़ाई कैसी होगी। देखिए, सूर्य और चंद्रमा लग्न में, ये बहुत अच्छी बात है, मैं इसे खराब नहीं कहूँगा। पंचम भाव के अधिपति या चतुर्थ भाव के अधिपति, चतुर्थ भाव के अधिपति पे राहु की दृष्टि, व्यक्ति बुद्धिमान है, और चतुर्थ भाव के अधिपति नीचाभिलाषी लेकिन शुक्र के साथ बैठे हैं जो कि अष्टम के अधिपति हैं, तो चतुर्थ और अष्टम के अधिपति का एक साथ बारहवें भाव में जाना व्यक्ति को घर से दूर ले जाकर के स्थापित करता है, व्यक्ति घर से दूर जाकर के पढ़ाई कर सकता है। साथ ही साथ विदेश की डिग्री विदेशों से आ, या डिस्टेंस लर्निंग education में व्यक्ति आगे बढ़ सकता है, ये स्थिति बनती है। जन्म कुंडली में चतुर्थ के अधिपति का अष्टम के अधिपति के साथ और तृतीय के अधिपति और सप्तम के अधिपति, ये दोनों हुए ना एक साथ, बुध बुध, शुक्र शुक्र, ये हो गए, ये चारों एक लाइन में, ये दोनों एक साथ जन्म कुंडली के बारे में। इस वजह से व्यक्ति बाहर भी जाकर के अगर अपना घर बनाना चाहे या रहना चाहे तो निसंदेह रह सकता है, उसमें कोई समस्या नहीं है। व्यक्ति बाहर से सुसंपन्न है और उसको बाहर का सपोर्ट मिलेगा भी, विदेशों में रहने का और विदेशों से डिग्री प्राप्त करने का योग बहुत अच्छा है। कुंडली में ऐसी स्थिति बनती है। अगर अगर यहाँ पे पढ़ाई करे तो बाहर जाकर के नौकरी कर ले, अगर नौकरी बाहर करना चाहे तो भी स्थिति बनती है। ये स्थिति कई बार घर, भवन, भूमि, वाहन आदि में, या कई बार जब वो अपने बल पर कुछ खरीदना चाहे, आलीशान बंगला, आलीशान गाड़ी, तो उसको मशक्कत करनी होगी, या कई बार बहुत दूर तक भटकना पड़ता है, जाना पड़ता है, तब जाकर के उसका लाभ मिलता है। ऐसा इसलिए क्योंकि इस भाव में राहु की स्थिति, हालाँकि मूल त्रिकोणस्थ बैठे हैं, लेकिन यहाँ से पीछे मंगल के बैठने के कारण कई बार इस भाव का सुख थोड़ा कमजोर हो जाएगा, क्योंकि papakgrah बैठ गए हैं इस कारण से। तो ये स्थिति बनती है। आपकी कुंडली में अगर और भी गौर करें तो मैंने चंद्रमा की बात करी थी कि चंद्रमा पंचम के अधिपति होकर के लग्न में बैठे थे, शिक्षा के लिए आपने सवाल पूछा था, सूर्य जैसे ग्रह के साथ है, इस वजह से जन्म कुंडली में वो कई बार उसमें खट्टा मीठा सा संबंध रहेगा, लेकिन व्यक्ति अगर पढ़ेगा तो लगातार पढ़ेगा, छोड़ देगा तो लगातार छोड़ देगा, ऐसी स्थिति। और व्यक्ति हमेशा ही एक पोजीशन बरकरार रखता है, पढ़ने पढ़ाने के दौरान उसकी एक स्थिति बनी रहती है जिसको वो हमेशा ही मेंटेन करने के ऊपर हावी रहता है, या चीजें उसके ऊपर हावी नहीं होती, वो लोगों के ऊपर हावी होता है, ये बात भी दिखती है। वो जहाँ भी रहता है, भले ही ज्ञान पक्ष कमजोर हो, कई बार जो उनके साथ के पढ़ने वाले लड़के हैं, जब उनके साथ कुछ बदमाशियाँ भी कर देंगे तो भी व्यक्ति अपने लाभ को नुकसान में नहीं जाने देना चाहता है और अपने आप को सह लेता है, अपने आप को मजबूती से उसमें जो है वो उसके साथ बैलेंस बना लेता है। ये सूर्य के साथ चंद्रमा के कारण, क्योंकि सूर्य बैलेंस करते हैं, ये एक स्थिति व्यक्ति की रहेगी जो कि अच्छी बात है। अगर यहाँ पे देखते हैं तो मैं इस चीज को जानने से पहले अगर मैं चतुर्विशांसा देखूँ तो वहाँ पे भी जो स्थिति देख रहा हूँ उसके आधार पर व्यक्ति के जीवन में जो स्थिति दिख रही है, research वगैरह के क्षेत्र में बहुत अच्छी स्थिति है। शिक्षकीय क्षेत्र और शिक्षक के कला के गुणों से संपन्न व्यक्ति होता है, व्यक्ति शिक्षकीय गुणों का मालिक है और शिक्षक बन सकता है, ऐसी स्थिति भी दिख रही है। बैंकिंग, कुर्सी पे बैठ करके जो भी काम करना हो व्यक्ति आराम से कर सकता है।
अगला सवाल लिखा है, bhagyoday कौन से वर्ष में होगा, अच्छा बुरा समय उसके लिए कौन सा? आ, एक बात, मंगल की राशि बनी है, 28वें साल में कई बार bhagyoday होता है। और एक बात और बता दूं तो जर, दरअसल आपने पूछा है कि कौन सा जॉब या बिजनेस अच्छा रहेगा उसका। देखिए, जन्म कुंडली में लग्न में सूर्य, मीन लग्न की कुंडली, दशम स्थान में गुरु स्वग्रही शनि के साथ, व्यक्ति जो भी काम करेगा, सबसे पहले तो ये एक अच्छी बात इस कुंडली में ये देख रहा हूं कि उसको वो रेगुलराइज करेगा। आमतौर पे कई बार हम किसी भी चीज पे रेगुलर नहीं होते, वो हमारी असफलता की सबसे बड़ी श्रेणी या सबसे बड़ी जो है वो एक जो है वो कारण बन जाती है। लेकिन इस बच्चे के साथ ऐसा कभी भी नहीं होने वाला है। वो जो चीज पकड़ेगा उसको वो अंतिम तक फाइनलाइज करेगा। दूसरी बात कि आपकी कुंडली में सूर्य और चंद्रमा लग्न में बैठे हैं, इस वजह से व्यक्ति का मन और व्यक्ति का तन दोनों एक साथ है। और ऐसी स्थिति में कि लग्न में बैठे हो तो व्यक्ति जो है वो राजनीति में भी करियर बना सकता है, व्यवसाय भी कर सकता है, क्योंकि चंद्रमा जो है वो रेवती में बैठे हैं। तो व्यक्ति व्यवसाय भी करे, किसी के साथ पार्टनर में बन करके नौकरी भी कर सकता है या किसी के साथ अपना व्यवसाय भी चालू कर सकता है। लेकिन इनकी कुंडली के लिए जो कि मैं ग्रहों की स्थिति को देख रहा हूं, उसके आधार पर व्यक्ति के जीवन में या तो खुद का काम या तो सरकारी नौकरी, बस इससे अलावा कुछ नहीं। आ, खुद का घर कब और कैसा होगा? अभी बच्चा बहुत छोटा है, यह सवाल ठीक नहीं होगा। अभी आप अपने बच्चे को संस्कार बहुत अच्छा दीजिए। और मैं समझता हूं कि माता की तरफ से इनको बहुत ज्यादा सावधान रहने की आवश्यकता है। माता से इनके संबंध कभी खराब ना हो, इस बात का हमेशा ध्यान रखना होगा। आ, अगला सवाल। <laughs> अभी नहीं, ये जो सवाल आपने पूछा है उसकी शादी में या संतान कब तक सही रहेगा, ये गलत सवाल है। आ, उसमें कोई प्रॉब्लम, आप भी सवाल बहुत पूछते थे, मुझे याद है। एक बात बता दूं कि जो स्थिति मैं देख रहा हूं कि सुखी जीवन के लिए क्या करें, ये बहुत अच्छा सवाल है। सुखी जीवन के लिए सबसे पहले सुखी जीवन की दूरी हमारे माता-पिता ही तय कर देते हैं। हमारे माता-पिता ने हमें कैसे संस्कार दिए हैं उसके ही आधार पर हमारा जीवन तय होना शुरू हो जाता है। अगर आपने आपके ऊपर आपका भरोसा है तो निसंदेह पहले आप अपने आप को तय करके रखिएगा कि आपने अपने बच्चे को संस्कार कैसे दिए हैं। बहुत जरूरी बात है ये। आपने अपने बच्चे को कैसा संस्कार दिया है या दे रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है। सूर्य को अर्घ देना, मंदिर का दर्शन कराना, प्रत्येक पल गाय और अपने ब्राह्मणों से अपने घर पे जो बच्चा देखेगा वैसा ही वो सीखने लगेगा। तो निसंदेह अगर आपके अंदर ये बात है तो सवालियां होने से ज्यादा बढ़िया है कि हम हम जो है वो उसे एक अच्छे संस्कार के पीछे जो है वो उसका ध्यान लेकर के जाने का काम करें। ये काम सबसे पहले होना चाहिए। बशर्ते एक बात बता दूं तो लग्न में सूर्य बैठे हैं तो व्यक्ति का संस्कार कभी भी कमजोर नहीं होगा और वो नैतिकीय तत्वों का पालन करने वाला होगा, क्योंकि सूर्य और गुरु दोनों केंद्र में बैठे हैं तो बच्चा बिगड़ेगा नहीं, ये मैं बात कह सकता हूं।
आ, सुखी जीवन के लिए काय की सेवा, ब्राह्मणों का पूजन, ब्राह्मणों का आदर, और सबसे बड़ी बात है कि किसी का भी किसी अब, अब वैसे एक बात और है कि इनकी कुंडली में जो मैं देख रहा हूं कि मीन राशि बनी है तो व्यक्ति का मन थोड़ा सा डोलेगा, लेकिन राशि के अधिपति केंद्र में ही बैठे हैं, इस वजह से ये एक अच्छी बात होगी। अगला सवाल लिखा है आपने कि किस देव की आराधना करें। इनकी कुंडली में सबसे ज्यादा डिग्री पे जो ग्रह उपस्थित है वो आपकी कुंडली में उपस्थित है बुध, और वो नवांश कुंडली में जो बैठे हैं वो इसके हिसाब से व्यक्ति को बजरंग बली की पूजा करनी चाहिए। साथ ही साथ अगर बता दूं तो शनि और बुध का लग्न में केंद्र में बैठना, जहां अष्टम के अधिपति के साथ यहां भी सप्तम का संबंध बन रहा है। सप्तम के अधिपति जन्म कुंडली में उच्च के हैं, अष्टम छठे भाव के अधिपति के साथ। ऐसी स्थिति में विवाह कई बार विलंब से होता है और कई बार पत्नी जो होती है थोड़ी कड़वी या कठोर बोलने वाली या शिक्षकीय गुण या कंप्यूटर सेक्टर से पढ़ने वाली आती है। दूसरी बात बता दूं, चंद्रमा और केतु का ग्रहण कई बार व्यक्ति की वाणी को अपवित्र और अभद्र कर देता है। इस वजह से व्यक्ति की पत्नी को यह बात पहले से ही समझ लेनी चाहिए। दूसरी बात है कि सूर्य का पराक्रम भाव में बैठना, दाम्पत्य कभी टूटे नहीं, और जन्म कुंडली में शुक्र का मंगल के साथ बैठना, जहां मंगल मित्र की राशि में और शुक्र उच्च के, ऐसी अवस्था में व्यक्ति का प्रेम और व्यक्ति का सौहार्द और साथ ही साथ व्यक्ति के पास ऐसो आराम की सारी चीजें, वो सब चीज इकट्ठा बना रहता है, वो कभी भी खत्म नहीं होता। ससुराल पक्ष में राहु बैठे हैं, यहां भी तीन नंबर में, यहां भी तीन नंबर में, ये बहुत अच्छा होता है, इसमें कमजोरी नहीं है। दशमांश कुंडली में लक्ष्मी संपन्न होना, काम में शांति मिलेगी। जो व्यक्ति का काम करना चाहता है, व्यापार भी करना चाहे तो व्यापार, अगर अपना खुद का काम करना चाहे तो अपना काम तो करेगा ही, साथ ही साथ सरकारी नौकरी के योग भी कुंडली में बड़े अच्छे बन रहे हैं। इनकी कुंडली में अगर ग्रह की स्थिति के आधार पर देख लूं तो सूर्य की स्थिति जो बनी हुई है वो डिग्री में जो बैठे हुए हैं वो 20 डिग्री के हैं, कुमार अवस्था के होंगे, रेवती नक्षत्र में। नक्षत्र जो बना हुआ है इनका उत्तरा भाद्रपद का बना है। उत्तरा भाद्रपद के इनकी कुंडली में उत्तरा भाद्रपद के चौथे चरण के चंद्रमा जो होते हैं, चौथे चरण के अधिपति वो मंगल होते हैं, और उत्तरा भाद्रपद के चौथे चरण के अधिपति मंगल, इस कुंडली में मंगल की दशा बहुत ज्यादा अच्छी नहीं होगी। हाँ, इस कुंडली में गुरु और शनि इनकी दशाएं अच्छी जो है वो सामान्य रहेंगी, पर मंगल की दशा इस कुंडली में अच्छी रहेगी। ये कहने का मतलब था क्योंकि मंगल इस कुंडली में अच्छे होते हैं और वस्तुतः जो मंगल की स्थिति है वो इस कुंडली के लिए बेहतर होगी क्योंकि वो त्रिक भाव में बैठे हैं, लेकिन उनको वहीं बैठना चाहिए। papakgrah तीसरे भाव में और छठवें, आठवें, बारहवें भाव में अच्छे परिणाम देते हैं। कई बार बारहवें में तो shubhgrah बैठे हैं तो यहाँ पे damptya का सुख व्यक्ति को मिलता है, व्यक्ति का खर्च बिल्कुल ही संतुलित रहता है। चंद्रमा और गुरु का एक दूसरे से केंद्र में होना, शुक्र और चंद्रमा का, शुक्र और चंद्रमा का एक दूसरे से द्वितीय द्वादश के संबंध में होना, यह व्ययात्मक व्यय की स्थिति को ज्यादा दिखा रहा है। साथ ही साथ शनि का प्रभाव जन्म कुंडली के लग्न से केंद्र में हो रहा है, इस वजह से काम थोड़ा सा विलंब से होता है। आप जरा गौर करें तो व्यक्ति धार्मिक होगा, कई बार शनि की दशा में तीखा धार्मिक हो जाए, ये चीजें बनती हैं। शनि इस कुंडली में अच्छे नहीं होते, इस वजह से थोड़े से व्यक्ति के काम में विलंब की स्थिति बनती है। लग्नेश के साथ लग्नेश के ऊपर पापक ग्रहों का प्रभाव ज्यादा है, इस वजह से कई बार ये चीजें बनती हैं जहां व्यक्ति उग्र व्यग्र चिंता और अनिर्णय या फिर लापरवाह हो जाता है। इन सब चीजों पे थोड़ा सा महात्मा गांधी ने बात कही थी कि भगवान किसी को लापरवाही ना दे, क्योंकि लापरवाही नासमझी से ज्यादा खतरनाक होती है। तो मैं समझता हूं कि व्यक्ति थोड़ा लापरवाह होगा तो इसको आपको केयर करना होगा और इस पे आपका ध्यान जाना चाहिए। ये बात बनती है। आपकी कुंडली में सरकारी नौकरी के योग हैं तो पहले आप इनको सरकारी नौकरी का प्रभाव बहुत ज्यादा विकसित करिएगा। सैनिक सेवा में भी व्यक्ति के जाने के प्रभाव देख रहा हूं। मंगल जो है वो जन्म कुंडली में कृतिका नक्षत्र में है, सूर्य जो है वो जन्म कुंडली में बुद्धिमान बना रहे हैं, रेवती नक्षत्र में बैठे होने के कारण गुरु जो है वो मूल नक्षत्र के हैं। व्यक्ति का धर्म पक्ष हमेशा जागृत रहेगा, अनुभवी रहेगा, बड़ों का आशीर्वाद व्यक्ति को मिलता रहेगा, व्यक्ति हमेशा ही सही जगह से पैसे कमाएगा, गलत जगह से पैसे नहीं कमाएगा, सस्टेन करेगा, अपनी बात पे अडिग रहेगा। विवाह देर से हो सकता है, पत्नी लंबी और उम्र में थोड़ी से अंतर की स्थिति को प्राप्त करने वाली होती है। ये आपकी कुंडली है। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार। गीता जी के सातवें अध्याय के उनतीसवें श्लोक में भगवान ने बात कही है। क्या कही है? जो जरा से, यानी कि जो बुढ़ापे से, जरा मतलब बुढ़ापा, और मृत्यु से मोक्ष पाना चाहते हैं उनको मुझे जानना ही होगा। आप जरा सोच के देखिए, इस जीवन में सबसे बड़ा कष्ट क्या है? ये बार बार आवागमन। ये क्योंकि मैंने एक बात किसी कार्यक्रम में कही थी कि मृत्यु वही श्रेष्ठ होती है जो दोबारा कोई मृत्यु का कारण ना बनने दे, और जन्म वही श्रेष्ठ होता है जो दोबारा जन्म ना लेने दे। इसका मतलब है कि हमें अपने काम पे सबसे ज्यादा ध्यान देना होगा। निरंतर जो है वो नाम जप की स्थिति हमेशा बनती रहे। आप हमेशा चाहे कहीं भी रहें, किसी भी स्थिति में, हमेशा ही परमात्मा को याद करते रहिए। जिसने आपको भेजा है उसके नमक को खा करके आपने अपना बल वृद्धि और बुद्धि वृद्धि की करा है, इस वजह से इसको हमेशा ही स्मरण इसका हमेशा बने रहना चाहिए। चाहे आप कितने ही सुंदर हो, चाहे आप कितने ही धनवान हो, चाहे आप कितने ही बुद्धिमान हो, चाहे आप कितने ही यशस्वी हो, ये सब तभी तक और तब तक ही इसकी स्तुति और उपयोगिता सिद्ध होती है जब तक आप उसके नामों का स्मरण कर रहे हैं, अन्यथा सब बेकार है, सब वृथा है। अब जाकर के फिर से बहुत बहुत नमस्कार।